प्यार्विद्दैर्थियो आज हम उडान कारी पुस्तिका चरण तीन के अंतरगत कक्षा आठ विशे हिंदी में अध्यायच है ये सबसे कठीन समय नहीं कवित्ता का उडान कारी पुस्तिका का कारी करेंगे आसा है आपको ये वीडियो पसंद आएगा प्यारे भी दैर्थियो आप अपने चैनल नौजल एजुकेशन सिलारपुर को सबस्क्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें तथा कॉमेंट करें अब देखिए ये गती विदी एक है ये कवित्ता का एक पद्यान्स है इस पद्यान्स को हमें द्यान पूर्वक पड़ना है और परसनों के उत्तर देने है पद्यान्स के अमसार किसमत किसे कहा गया है मेहनत को किसमत कहा गया है जो अपनी किसमत रचते हैं उन्हें क्या कहत सच्ची खुशी का हगदार कौन है जिसने फूलों का दामन चुना हो पद्यान्स के अनुसार किसका अंदकार मिटाना है निरासा का अंदकार मिटाना है दिये गए सब्दों का विलॉम सब्द पद्यान्स में ढूंड कर लिखिये परकास का विलॉम सब्द अंदकार होता है सुक का विलॉम सब्द दुख होता है निरासा का विलॉम सब्द आसा होता है निम लिखित कावे पंक्तियों को पूरा करना है में जो रुक गया मिट गया उसका नामों निशान जो चलता रहा अपनी मन्जिल वो पा गया खुशी के हगदार हैं वही जिनोंने दुख को चुना छोड के दावन फूलों का काटों की राहों को चुना अब ये परसंट साथ है हम अपनी किश्मत को कैसे बना सकते हैं च्यार पांच पंक्तियों में लिखना है कड़ी मेहनत करनी चाहिए लक्स निरदारित करें समय का परबंदन करें लगातार जियून में शीखते रहना चाहिए सकारात्मक सोचते रहना चाहिए आपने पिछली कक्ष्याओं में किश्मत और मेहनत की कोई कविता उस्य पड़ी होगी विशे से समन्दित कविता की पांच शे पंक्तियां हमें लिखनी है साथी हाथ बढ़ाना साथी हाथ बढ़ाना एक अकेला ठक जाएगा मिलकर बोज उठाना साथी हाथ बढ़ाना हम मेहनत करने वालोंने जब मिलकर कदम बढ़ाया किश्मत और मेहनत में क्या अंतर है उदार्ण साइद लिखना है अब देखिए किश्मत को भाग गया नसीब भी कहते हैं जो हमें प्राकर्ति की अदेव्य गटनाओं पर निर्बर करता है और इसे श्विम नियंतरित नहीं कर सकता मेहनत कार्त है किसी कारिय को पूरा करने के लिए किया गया परिश्रम जिसे वेक्ति अपनी इच्छा परियास से नियंतरित करता है उदार्ण आपने किसी प्रिक्षिया के लिए पूरी मेहनत की लेकिन प्रिक्षिया में कुछ ऐसे सवाल आगए जो आपने पढ़े नहीं इस आँखें खुशी से चमक उठी, सासी, सासी वेक्ती, विश्वास से परविपूर्ण होता है हकदार, उसे वह सजा मिलेगी जिसका वह हकदार है, देव चलाना दिपावली पर लोग देव चलाकर तयोहार मनाते हैं, इश्वर, इश्वर ने दुनिया बनाई, अभी गती कवी पद्याञ्स में, किस मंदिर की बात कर रहे कवी, पद्याञ्स में, भारत माता के मंदिर की बात कर रहा है, पद्यान्स के अनुसार जाती धरम और संपर्दाय का भेद कहा नहीं है भारत माता मंदिर में पद्यान्स के अनुसार सब को आदर सम्मान कहा मिलता है भारत देश में मिलता है मनुस्य का हर्दे कैसा होना चाहिए पवित्र होना चाहिए बारत माता के मंदिर में किस परकार का भैद भाव नहीं है बारत माता के मंदिर में जाती द्रहम और संपरदाय का भैद भाव नहीं है उप्रियुक पद्यान्स में किन किन महानपुर्सों का उणन किया गया है उनके बारे में क्या चर्चा की गई है इस पद्यान्स में राम प्रहीम, बुद, इसा, मसी, जैसे महानपुर्सों का वर्णन किया गया है। कावई पंक्तियों को पूरा करना है सब तीर्थों का एक तीर्थ, ये हर्दे, पवित्र बना ले हम, हम सो सो आदर्सों को लेकर एक चरितर बना ले हम, आपके कितने मित्र हैं, उनके नाम लिखो, उनमें से कौन आपको अच्छा लगता है और क्यों, मेरा केवल एक ही मित्र है, उसका नाम ये मैंने लिख रखा है, वह हमेश्या मेरे सुख दुख और हर कारिये में खड़ा रहता है, इसलिए वह अच्छा लगता है, हम सब के मित्तर कैसे बन सकते हैं वेर की भावना का त्याग करके हम सब आपस में मित्तर बन सकते हैं तथा आपस में प्रेम से रह सकते हैं उप्रियुक पध्यान्स में एकता को एक सुत्तर में बांधने के लिए क्या परियास किया गए सबी धर्मों संपरदाय के लोगों का समान दरश्टी से सम्मान किया जाता है गती विदी तीन देखिए यहां विलॉम सब्द से सम्मन दित है आहार का विलॉम सब्द निराहार होगा सगुन का विलॉम सब्द निरुगुन होगा अब इनको मैच करना है अपना का प्राया हो जाएगा परसंसा का निंदा हो जाएगा आय का वे हो जाएगा कठीन का सरल हो जाएगा विलॉम सब्द जाय का विलॉम सब्द पराजे होता है ए उपसरक लगाकर विलॉम सब्द बनाईए सब्बे का ए सब्बे हो गया नेतिक का ए नेतिक सिक्षित का ए सिक्षित हिंसा का ए हिंसा ग्यात का ग्यात लोकिक का ए लोकिक विलोम सब्द गरम का ठंडा अपमान का सम्मान अनुकूल का परतिकूल गुरू का लगू रेखांकित सब्दों के विलॉम रूप लिख कर रिक्त थान भरो बुराई करके अच्छाई की आस मत करो मेहनत से बंजर दर्ती को भी उर्वर बनाया जा सकता है विलॉम सब्द का अर्थ सपष्ट करते हुए पांच उदार दीजिए जिन सब्दों के विपरित अर्थ निकले उन्हें विलॉम सब्द कहते हैं धरम का है धरम आय का वे हार का जीत अमीर का गरीब गुन का दोस निम लिखित विलॉम सब्दों की सायता से वाक्य पूरा करना है पत्थर कठोर होता है लेकिन फूल कॉमल होते हैं हमें हमेशे दूसरों का भला करना चाहिए बुरा नहीं करना चाहिए सोने के दाम महंगे हो गए हैं पर चांदी के दाम सस्ते हैं किर्केट के मैच में भारत की टीम जीत गई और विपक्षी टीम हार गई शिरी किर्शन धनी थे परंतुश के मित्र सुदामा निर्धन थे विलॉम सब्दों के जोड़े का परियोग करके वाक्य बनाईए जड़ चेतन जड़ और चेतन दोनों ही संसार में मौजुद तत्तो है आएवे वे नगन ने आएवे पर काम कर रहे हैं एकता अनेकता अनेकता में एकता भारत की पहचान है